नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने परिवार प्रतिज्ञा क्लासेस के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। एक नई पहल, किसी भी टॉपिक को ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट में ख़त्म करने की कोशिश, एक क्लास सबका सब खल्लास, ऐसे याद करेंगे जैसे आप लोगों ने रिवीजन बहुत बार किया है। आज की हमारी इस क्लास में टॉपिक रहने वाला है राजस्थान के लोक देवता, है ना। हम लोग इस क्लास को ऐसे देखेंगे कि जैसे आप लोग बहुत पहले से इसको अच्छे से पढ़ चुके हैं, लास्ट एग्जाम टाइम पर जो रिवीजन करना है वो कैसे किया जाता है। राजस्थान के लोक देवताओं में आप सभी को पता है कि राजस्थान में पांच पीर हैं। कितने पीर हैं? पांच पीर हैं, जिनमें कौन कौन से हैं? पाबू, हड़बू, रामदेव, मांगलिया, मेहा, पांचों पीर पदार जो गोगा जी। जी हाँ, कौन कौन है? पाबू, हड़बू, रामदेव, पाबू, हड़बू, रामदेव, मांगलिया, मेहा, पाबू, हड़बू, रामदेव, मांगलिया, मेहा, पांचों पीर पदार जो गोगा जी। जी हाँ, तो ये पांच पीर, पाबू जी, हड़बू जी, रामदेव जी, मेहा जी और गोगा जी। इनमें से हम लोग सबसे पहले किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? रामदेव जी तंवर के बारे में। आप लोगों ने भजन सुना होगा, खम्मा खम्मा यो घणी अजमाल जीरा कंवरा माता मेणा देरो लाल रानी नेतल रो भरतार मारो हेलो सुनो नी रामा पीर। ठीक है, जन्म कहाँ हुआ इनका? उंडू काश्मीर गांव बाड़मेर में। पिताजी कौन है? अजमाल जी। माता कौन है? मेणा दे। पत्नी का नाम रानी नेतल दे, जो कि अमरकोट के राजा दलेल सिंह सोडा की बेटी थी। बड़े भाई बीरमदेव जी हैं, जो कि बलराम का अवतार माने जाते हैं। इनके गुरु हैं बालीनाथ जी, और बालीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है? मसूरिया की पहाड़ी जोधपुर में। खुद रामदेव जी का मुख्य मंदिर कहाँ पर है? रुणीचा, या इसी को हम लोग नाम देते हैं रामदेवरा। ठीक है, अच्छा, रामदेव जी ने भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन जीवित समाधि ली थी, ये भी आपको याद रखना चाहिए। रामदेव जी ने कांवड़िया पंथ की स्थापना की थी, 24 बाणियां नामक एक पुस्तक लिखी थी, और रामदेव जी को भगवान कृष्ण या विष्णु का अवतार माना जाता है। इनका जो मेला है वो भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की द्वितीया से लेकर एकादशी तक चलता है, और इस मेले को हम लोग क्या कहते हैं? तो सर इस मेले को कहते हैं मारवाड़ का कुंभ। क्या कहते हैं? मारवाड़ का कुंभ कहते हैं, मारवाड़ का कुंभ कहते हैं। फिर अगर हम लोग आगे बात करें तो सर रामदेव जी को पीरों का पीर कहा जाता है, रामसा पीर कहा जाता है, रुणीचे का धनी कहा जाता है। और रामदेव जी की धर्म बहन थी जिनका नाम था डालीबाई, और डालीबाई ने जो है कब समाधि ली थी? तो सर इन्होंने ली थी भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की दसवीं को समाधि ले ली थी। रामदेव जी के बारे में कुछ शब्द प्रसिद्ध हैं, जैसे कि नेजा रामदेव जी का झंडा, जम्बो रामदेव जी का रात्रि जागरण को कहते हैं, रिखिया रामदेव जी के मेघवाल जाति के भक्त होते हैं, लीलो रामदेव जी के घोड़े को कहा जाता है, और परचा रामदेव जी का जो चमत्कार है उसको क्या कहते हैं? परचा कहते हैं। और रामदेवरा में कौन सी बावड़ी बनी हुई है? तो सर रामदेवरा में परचा बावड़ी बनी हुई है।
अन्य मंदिर, अन्य मंदिर कौन कौन से हैं? तो सर एक है पोकरण जैसलमेर में, एक है मसूरिया पहाड़ी जोधपुर के अंदर, एक है हल्दीना गांव अलवर में, एक बना हुआ है छोटा रामदेवरा गुजरात में, एक मंदिर है बिराठिया गांव पाली के अंदर, और एक मंदिर है सूरता खेड़ा चित्तौड़गढ़ में, जो कि रामदेव जी के प्रसिद्ध मंदिर से हैं। आपको इनको भी याद रखना चाहिए। ये थे रामदेव जी तंवर, ठीक है। रामदेव जी कौन थे? तंवर थे, तंवर वंशीय जो है राजपूत थे, ठीक है। अगले लोग जो लोक देवता हैं वो हैं हमारे पाबूजी महाराज, पाबूजी राठौड़। पाबूजी राठौड़ का जन्म कहाँ हुआ? कोलूमंड फलोदी में हुआ। पिता का नाम धांधल जी, माता का नाम कमला दे, इनकी पत्नी का नाम मिलता है सुप्यार दे या फूलम दे, जो कि आपके अमरकोट के राजा सूरजमल सोडा की क्या थी? पुत्री थी। इनका मंदिर भी कहाँ पर बना हुआ है? कोलूमंड में ही बना हुआ है, जहां पर कि चैत्र महीने की अमावस्या को क्या लगता है? इनका मेला लगता है। इनके सहयोगी कौन थे? तो सर इनके जो सहयोगी थे उनका नाम था चांदा और डामा। पाबूजी की जो घोड़ी है केसर कालमी, जो कि देवल चारण नामक एक महिला की क्या थी? घोड़ी थी। पाबूजी ने जो है अपने विवाह के समय तीन फेरे लिए थे, इसलिए इनको क्या माना जाता है? लक्ष्मण का अवतार माना जाता है। इनका मेला चैत्र महीने की अमावस्या को आता है। गायों की रक्षा करते हुए शहीद हुए थे, इसलिए गौरक्षक देवता है, प्लेग रक्षक देवता जाने जाते हैं, और ऊंट रक्षक देवता के भी नाम से प्रसिद्ध कौन है? पाबूजी राठौड़ हैं, ठीक है। पाबूजी राठौड़ को जो है रायका, रेबारी या देवासी समाज के लोग क्या मानते हैं? तो सर अपना आराध्य देव मानते हैं। एक इतिहासकार हैं जिनका नाम है मुनहोत नैणसी, और मुनहोत नैणसी ये जानकारी देते हैं कि पाबूजी ने गुजरात के सात थोरी भाइयों को अपने पास में क्या दी थी? शरण दी थी। सर पाबूजी की मृत्यु कैसे हुई थी? तो पाबूजी की मृत्यु हुई थी जायल नागौर के राजा जिंदराव खींची के खिलाफ गायों की रक्षा करते हुए युद्ध में हुई थी। कहां पर हुई थी? तो देचू नामक स्थान पर हुई थी, और ये स्थान कहां आता है? फलोदी के अंदर आता है, ठीक है। पाबूजी के बारे में आपको एक विशेष बात याद रखनी चाहिए, जो क्या है? पाबूजी की फड़। पाबूजी की फड़, और जो पाबूजी की फड़ है वो पाबूजी की फड़ के बारे में आप एक बात याद रखिएगा कि जो पाबूजी की फड़ है वो क्या है? तो सर ये जो पाबूजी की फड़ है वो सबसे लोकप्रिय फड़ है, और इस फड़ का वाचन जो है वो भील जाति के भोपों के द्वारा किया जाता है, रावण हत्ता वाद्य यंत्र के साथ किया जाता है। पाबूजी के जो पवाड़े हैं यानी कि उनके जो भजन हैं उनको जो है वो माठ वाद्य यंत्र के साथ गाया जाता है। ये थे पाबूजी राठौड़। अगले जो लोक देवता हैं हमारे, उनका नाम है गोगाजी चौहान। क्या नाम है बेटा? गोगाजी चौहान। गोगाजी चौहान का जन्म कहाँ हुआ? ददरेवा चूरू में। पिता का नाम जेवर सिंह, माता का नाम बाछल दे, पत्नी केलम दे। मंदिर ददरेवा चूरू में बना हुआ है जिसको शीर्ष मेड़ी कहते हैं। गोगा मेड़ी वाला जो मंदिर है वो हनुमानगढ़ में बना हुआ है जिसको धुर मेड़ी कहते हैं। गोगा मेड़ी वाला मंदिर मकबरा शैली में बना हुआ है और इस मंदिर के ऊपर क्या लिखा हुआ है? बिस्मिल्लाह लिखा हुआ है। गोगा जी की एक छोटा मंदिर जिसको कहते हैं गोगा जी की ओल्डी, और ये जो गोगा जी की ओल्डी है ये कहाँ पर बनी हुई है? खिलेरियों की ढाणी सांचोर जालोर, सांचोर में बनी हुई है, जो कि पहले जालोर में आता था, आजकल एक नया जिला बन चुका है। गोगा जी का जो मेला है वो कब लगता है? गोगा नवमी को लगता है, और भाद्रपद कृष्ण पक्ष की नवमी को लगता है। इस दिन किसान अपने हल को नौ गांठ वाली राखी बांधता है। गोगा जी को गौरक्षक देवता के रूप में पूजा जाता है, सर्परक्षक देवता के रूप में पूजा जाता है। गोगा जी की जो मृत्यु है वो अपने मौसेरे भाई अर्जन और सर्जन के खिलाफ गायों की रक्षा करते हुए युद्ध में हुई थी। गोगा जी के जो थान है वो किसके नीचे बने हुए होते हैं? तो खेजड़ी के वृक्ष के नीचे बने हुए होते हैं। मारवाड़ी की कहावत है, जठे जठे खेजड़ी बठे बठे गोगू। ठीक है भैया। फिर महमूद गजनवी ने जो है गोगा जी के साथ में युद्ध किया और गोगा जी ने जब महमूद गजनवी को हराया तब महमूद गजनवी ने कहा गोगा जी खुद क्या है? साक्षात देवता हैं, यानी कि क्या है? जाहिर पीर हैं। एक गोगा जी की प्रसिद्ध रचना है, गोगा जी के ऊपर लिखी गई प्रसिद्ध रचना है, इसका नाम क्या है? बीटू मेहा जी के रावले। बीटू मेहा जी के रावले किससे संबंधित रचना है? तो गोगा जी चौहान से संबंधित एक रचना है। अगले जो लोक देवता हैं हमारे वो कौन है? हड़बूजी सांखला, जिनका जन्म कहाँ हुआ था? बुंदेल गांव नागौर में। इनके जो गुरु हैं उनका नाम मिलता है बालीनाथ जी। और इनके पिता की मृत्यु के बाद में, हड़बू जी के पिताजी की मृत्यु के बाद में हड़बू जी किस गांव में रहने लग गए थे? हरबम जाल गांव में रहने लग गए थे। रामदेव जी जो हैं वो हड़बू जी के क्या थे? मौसेरे भाई थे। और हड़बू जी ने अपने गुरु यानी कि बालीनाथ जी से क्या सीखी थी? सर सगुन शास्त्र सीखा था, या वो भविष्य के बारे में जानकारी दिया करते थे, इसलिए इनको कहते हैं भविष्य वक्ता। ऐसे ही भविष्य की जानकारी किसको दी थी? राव जोधा जी को। राव जोधा को मंडोर जीतने का आशीर्वाद दिया तथा अपनी कटार भेंट की थी। राव जोधा को क्या जीतने का आशीर्वाद दिया? तो सर राव जोधा को जो है मंडोर जीतने का आशीर्वाद दिया और क्या भेंट की? अपनी कटार भेंट की थी। फिर जो इनका मुख्य मंदिर है वो कहाँ पर बना हुआ है? बेंगटी गांव में बना हुआ है। और बेंगटी गांव इनको किसने दान में दिया था? सर बेंगटी गांव दान में दिया था किसने? जोधा ने। जोधा ने कौन सा गांव दान में दिया था? तो सर दिया था बेंगटी गांव। और बेंगटी गांव में हड़बूजी बूढ़ी तथा विकलांग गायों की क्या करते थे? सेवा करते थे। इसी गांव के अंदर महाराजा अजीत सिंह ने क्या बनवाया था? मंदिर बनवाया था, जहां पर हड़बूजी के बैलगाड़ी की पूजा की जाती है। और पुजारी कौन होते हैं? सर सांखला जाति के राजपूत हुआ करते हैं। और इनका वाहन क्या होता है? सियार हुआ करता है। अं-, अंतिम जो पंचपीर वाले लोक देवता हैं उनका नाम क्या है सर? मेहाजी मांगलिया। मेहाजी मांगलिया का जो मुख्य मंदिर है ये कहाँ पर है? बापिणी के अंदर है। और बापिणी जो है वो कहाँ आती है? आपके फलोदी में। इनका जो मेला लगता है वो कब लगता है? कृष्ण जन्माष्टमी यानी कि भाद्रपद महीने की कृष्ण पक्ष की अष्टमी को लगता है। इनका जो घोड़ा है किरण काबरा के नाम से है, बहुत प्रसिद्ध सवाल बनते हैं उसके ऊपर भी। रण, मेहा जी की जो मृत्यु है वो जैसलमेर के राजा रणकदेव भाटी के खिलाफ लड़ते हुए हुई थी। और इनके बारे में एक विशेष सवाल जो बनता है कि इनके भोपों की वंश वृद्धि नहीं होती, बल्कि ये गोद लेकर अपना वंश आगे बढ़ाते हैं। भोपों की वंश वृद्धि नहीं होती, गोद लेकर अपना वंश आगे बढ़ाते हैं। फिर देखिए अपने अगले जो लोक देवता हैं उनका नाम क्या है? देवनारायण जी। देवनारायण जी का जन्म कहाँ हुआ? तो सर आसिंद भीलवाड़ा में गुज्जर परिवार में हुआ। पिताजी का नाम क्या था? सवाई भोज। मम्मी का नाम था सेड़ू, पत्नी थी पीपल दे। इनका जो मेला लगता है वो भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को लगता है। और याद रखना है इनको विष्णु का अवतार माना जाता है और इन्हें ही औषधियों का देवता कहते हैं। इनका जो मंदिर है वहां पर मूर्तियां नहीं होती बल्कि ईंटों की पूजा की जाती है और इनके मंदिर में नीम की पत्तियां चढ़ाई जाती हैं। इनके कुछ जो अन्य मंदिर है, कौन कौन से मंदिर हैं, तो सर एक इनका मंदिर है आसिंद भीलवाड़ा में, एक मंदिर है देवधाम जोधपुरिया टोंक में, एक मंदिर है देवमाली गांव ब्यावर के अंदर और एक मंदिर है देव डोंगरी चित्तौड़गढ़ के अंदर। आप लोगों को ये याद रखना चाहिए कि सर जो देवनारायण जी की फड़ है वो वाचन के अनुसार सबसे बड़ी फड़ है, आकार में सबसे छोटी फड़ है और इस फड़ पर डाक टिकट जारी किया गया था और इस फड़ का वाचन गुज्जर जाति के भोपों द्वारा जंतर वाद्य यंत्र के साथ किया जाता है। गुज्जर जाति के भोपों द्वारा जंतर वाद्य यंत्र के साथ किया जाता है। अच्छा, आपसे कोई पूछे तो ऐसे देवता जिनके स्वयं के ऊपर भी डाक टिकट जारी हो चुका है, तो देवनारायण जी के स्वयं पर भी क्या हो चुका है, डाक टिकट जारी किया जा चुका है। स्वयं देवनारायण जी पर भी क्या जारी हुआ है, डाक टिकट जारी हुआ है। ठीक है बेटा, तो अब हम लोग जो है देवनारायण जी पढ़ चुके हैं, पांच पीर समाप्त कर चुके हैं और उसके बाद में आते हैं धोलिया वीर तेजा जी पर, है ना। गांव खड़नालियो नाम तेजो जात धोलिया मारी। तो देखते हैं तेजा जी के बारे में क्या क्या जानकारी है। इनका जो जन्म हुआ है वो खरनाल गांव नागौर में हुआ है। किस परिवार में हुआ, तो सर जाट परिवार के अंदर हुआ। इनके जो पिताजी हैं उनका नाम मिलता है ताहर जी, मम्मी का नाम राम कुंवरी, पत्नी का नाम पेमल दे जो कि पनेर की थी, ठीक है ना, शहर पनेरा जाजोए पेमल ने लाजोए, तो याद रखना वो आपको। इनका जो मेला लगता है वो लगता है भाद्रपद शुक्ल दशमी को, जिसको हम लोग तेजा दशमी के नाम से जानते हैं। इनकी घोड़ी जिसके ऊपर खूब सारे गीत बनते हैं, लीलन लीलन श्रृंगारे, ठीक है। इनके पुजारियों को क्या कहते हैं, तो सर घोड़ला कहा जाता है इनके पुजारियों को। और इनकी जो बहन है जिनका नाम मिलता है बूंगरी माता, इन बूंगरी माता जी का जो मुख्य मंदिर है वो कहां पर बना हुआ है, खरनाल के अंदर बना हुआ है। लाछा गुजर नामक महिला की गायों की रक्षा करने के बाद सुरसुरा गांव के अंदर सर्पदंश के कारण इनकी क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी। इसीलिए इनको क्या कहते हैं, गौरक्षक देवता, सर्परक्षक देवता, और इन्हें कहा जाता है काला बड़ा का देवता कहा जाता है। इनके जो मुख्य मंदिर है उसमें एक मंदिर बना हुआ है परबतसर जो कि कुचामन डीडवाना में आता है, दूसरा मंदिर खरनाल नागौर में आता है। कुछ अन्य मंदिरों में सेंदरिया, भवाता, पनेर जो कि अजमेर में है, और एक जो फेमस मंदिर है जिसमें अनेक बार सवाल पूछे जाते हैं वो कहाँ पर है, बासी दुगारी। और बासी दुगारी कहाँ पर है, तो सर ये है बूंदी के अंदर। बासी दुगारी कहाँ पर है, बूंदी में। कल्चर की एक ट्रिक बताऊं, बासी नाम से कुछ भी सवाल आए, सॉरी दुगारी के नाम से कुछ भी सवाल आए, उत्तर हमेशा क्या करना है, बूंदी करना है। दुगारी चित्रकला, बूंदी की दुगारी बांध कहां पर, बूंदी पर। बासी दुगारी का मंदिर भी कहां पर, बूंदी में। तो ये थे तेजाजी महाराज, ठीक है। बोलो भाई तेजाजी महाराज की जय हो। अगला देखिए मल्लीनाथ जी राठौड़। मल्लीनाथ जी राठौड़ जो थे वो मारवाड़ के राठौड़ वंश के राजा हुआ करते थे। अपनी पत्नी रूपा दे जो कि खुद एक लोक देवी के रूप में प्रसिद्ध है, जिनका मुख्य मंदिर मालाजाल बाड़मेर में बना हुआ है, के कहने पर इन्होंने अपना गुरु किसे बनाया, उगम सिंह भाटी को बनाया था। लेकिन जब ये लोग संत बने उनसे पहले इन्होंने जो है तेरह सौ में 1379 के अंदर मालवा के निजाम, जो मालवा के गवर्नर साहब थे निजामुद्दीन को तेरह बार हराया था। कितनी बार? तेरह बार हराया था। उसके बाद तेरह सौ निन्यानवे में इन्होंने मारवाड़ के सभी साधु संतों को एकत्रित करके क्या किया था? हरि कीर्तन किया था। इनका जो मुख्य मंदिर है वो कहाँ पर है? तिलवाड़ा बालोतरा के अंदर है। और इसी मंदिर के पास में चैत्र महीने की कृष्ण पक्ष की एकादशी से लेकर चैत्र महीने की शुक्ल एकादशी तक पशुपालन विभाग के द्वारा यहाँ पर क्या आयोजित होता है? मेला आयोजित होता है, जो कि एक पशु मेला है जिसमें मालानी नस्ल के पशुओं की क्या होती है? खरीद बिक्री होती है। और मल्लीनाथ जी ने जो पंथ चलाया था उस पंथ का नाम क्या था? कुंडा पंथ। क्या नाम था बेटा? कुंडा पंथ। कौन सा पंथ था? कुंडा पंथ। अगले जो लोक देवता हैं जो कि मल्लीनाथ जी के ही परिवार से हैं, जिनका नाम मिलता है तल्लीनाथ जी। तल्लीनाथ जी का जो वास्तविक नाम था वो क्या था? गोगादेव राठौड़। ये कहाँ के सामंत हुआ करते थे? तो सर तल्लीनाथ जी जो थे वो शेरगढ़ के सामंत हुआ करते थे। इन्होंने अपना गुरु किसको बनाया था? जालंधरनाथ को। और इनका जो मुख्य मंदिर बना हुआ है वो कहाँ पर है? पांचोटा जालोर में। और याद रखना है इन्हें किसका देवता कहा जाता है? ओरण का देवता कहा जाता है। आजकल ओरण मार्केट में ट्रेंडिंग में है, तो सवाल आ सकता है कि ओरण के लोक देवता कौन है? तल्लीनाथ जी हैं। ठीक है, फिर याद रखिएगा कल्ला जी राठौड़। क्या याद रखना है? कल्ला जी राठौड़। कल्ला जी राठौड़ जो है वो कौन है? सर कल्ला जी राठौड़ हैं जिन्हें हम लोग चार हाथ वाला लोक देवता के रूप में जानते हैं। क्यों सर? क्योंकि पंद्रह सौ अड़सठ में चित्तौड़ पर अकबर के आक्रमण के समय पंद्रह सौ अड़सठ में चित्तौड़ का तीसरा साका हुआ था। इस साके के समय कल्ला जी ने अपने चाचा जयमल को अपने कंधों पर बैठाकर युद्ध किया था। तो दो हाथ जयमल के, दो हाथ कल्ला जी के, इसलिए क्या हो गए? चार हाथ वाले लोक देवता। एग्जाम में सवाल पूछा गया है कि इनको किसका अवतार माना जाता है? शेषनाग का अवतार माना जाता है। या राजस्थान के किस लोक देवता को भाती खत्री के रूप में भी संदर्भित किया जाता है? तो भाती खत्री के रूप में भी किसको संदर्भित करते हैं? कल्लाजी राठौड़ को। इनकी जो मूर्ति है उसके ऊपर केसर और अफीम चढ़ाई जाती है और इनकी जो छतरी बनी हुई है वो चित्तौड़गढ़ के दुर्ग के अंदर भैरव पोल तथा हनुमान पोल के मध्य स्थित है। चार हाथ वाले लोक देवता कल्लाजी महाराज की जय। फिर अगला जो है अपने वो कौन है? झुंझार जी। और जो झुंझार जी का जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था? इमलोहा गांव सीकर के अंदर। और इनका जो मुख्य मंदिर बना हुआ है जहां पर इन्होंने जो है अपनी कुर्बानी दी थी, उस गांव का नाम है स्यालोदड़ा। स्यालोदड़ा गांव के इनके जो मंदिर है उसके अंदर दुल्हा दुल्हन तथा तीन भाइयों की मूर्तियां लगी हुई है, जहां पर चैत्र शुक्ल नवमी, जिसको हम लोग रामनवमी के नाम से जानते हैं, पर मेला लगता है झुंझार जी महाराज। ठीक है, झुंझार जी महाराज के बाद जो आपके लोक देवता आते हैं इनका नाम है वीर फत्ता जी। वीर फत्ता जी का जन्म और इनका जो मुख्य मंदिर बना हुआ है वो बना हुआ है सांथू गांव जालोर के अंदर, जहां पर भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की नवमी को अपने फत्ता जी का क्या लगता है भैया? मेला लगता है। इसके बाद हम लोग बात करें अपने अगले लोक देवता की, तो जिनका नाम ही क्या है, देव बाबा है। देव बाबा का जो मुख्य मंदिर है ये बना हुआ है आपके नंगला जहाज भरतपुर के अंदर, और इस मंदिर के अंदर जो है भाद्रपद शुक्ल पंचमी और चैत्र शुक्ल पंचमी को मेला लगता है और देव बाबा को पशु चिकित्सक पशु चिकित्सक के रूप में याद किया जाता है, पशु चिकित्सक के रूप में पूजा जाता है। और इनको खुश करवाने के लिए सात ग्वालों को, कितने ग्वालों को, सात ग्वालों को क्या करवाना पड़ता है भैया, भोजन करवाना पड़ता है। अगले जो लोक देवता है उनका नाम है हरिराम जी। हरिराम जी का जो मुख्य मंदिर है ये बना हुआ है झोरड़ा गांव नागौर में। भाद्रपद शुक्ल पंचमी के दिन इनकी पूजा की जाती है या इनका मेला लगता है। इस मेले के अंदर जो है आपको याद रखना है कि भाई ये मेला कब लगता है, भाद्रपद शुक्ल पंचमी को। हरिराम जी को सर्परक्षक देवता के रूप में पूजा जाता है और इनके मंदिर में जो सांप की बाम्बी होती है, हम लोग जिसको कहते हैं बिल, उसकी भी क्या करते हैं, पूजा करते हैं। फिर अगले जो लोक देवता हैं उनका नाम है केसरिया कुंवर जी। केसरिया कुंवर जी गोगा जी चौहान के बेटे हुआ करते थे और इनको भी अपने पिता के समान सर्परक्षक देवता के रूप में पूजा जाता है। आलम जी, आलम जी का जो मुख्य मंदिर बना हुआ है वो बना हुआ है धोरी मन्ना। और धोरी मन्ना आपके कहाँ पर है, तो बेटा धोरी मन्ना यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है। धोरी मन्ना कहाँ पर है, बाड़मेर के अंदर है। धोरी मन्ना कहाँ पर है, बाड़मेर में है। और जो धोरी मन्ना बाड़मेर के अंदर है वहां पर भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की द्वितीया को, भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की द्वितीया को क्या लगता है, आलम जी का मेला लगता है। और साहब सभी को पता होना चाहिए सर आलम जी किसके रूप में पूजे जाते हैं, तो आलम जी की पूजा की जाती है अश्वरक्षक देवता के रूप में या घोड़ों के रक्षक देवता के रूप में की जाती है। और आप सभी को पता होगा कि राजस्थान में किस नस्ल के घोड़े फेमस हैं, तो सर राजस्थान में मालानी नस्ल के क्या हैं, घोड़े फेमस हैं। और ये जो मालानी नस्ल वाले घोड़े हैं ये कहाँ मिलते हैं, तो सर ये भी कहाँ मिलेंगे, बाड़मेर में मिलेंगे। तो इनका जो मुख्य मंदिर बना हुआ है ये कहाँ बना हुआ है, धोरी मन्ना बाड़मेर के अंदर बना हुआ है। और आप सभी को याद रखना है कि सर ये राठौड़ थे और राठौड़ों की कौन सी शाखा से इनका संबंध था, तो सर इनका संबंध था राठौड़ों की जेत मालोत शाखा से। आलम जी, मुख्य मंदिर धोरी मन्ना बाड़मेर, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को मेला लगता है, अश्वरक्षक देवता के रूप में पूजा जाता है और जेत मालोत राठौड़ थे। झरड़ा जी, झरड़ा जी जो है वो क्या है सर, वो लोक देवता पाबू जी के भतीजे हैं। इन्होंने अपने पिता बूडो जी, अपने चाचा पाबू जी की हत्या का बदला लिया और जायल के राजा, किसके राजा, जायल के राजा जिंदराव खींची की क्या कर दी थी, हत्या कर दी थी। सर इन्हें रूपनाथ के नाम से भी जाना जाता है और इन्हें हिमाचल प्रदेश के अंदर बालकनाथ के नाम से भी जाना जाता है। इनका जो मुख्य मंदिर बना हुआ है वो कहाँ पर है सर, एक है कोलूमंड फड़ौदी में और दूसरा जो मंदिर है वो कहाँ पर है, सिम्बुदड़ा बीकानेर के अंदर है।
अगले जो हमारे लोक देवता हैं इनका नाम ही क्या है? मामा देव। मामा देव को क्या कहा जाता है? तो सर इनको बरसात का लोक देवता कहा जाता है, बरसात के देवता कहा जाता है। और गांव में इनके मंदिर नहीं होते, बल्कि गांव के बाहर इनके तोरण की पूजा की जाती है। इन्हें खुश करने के लिए भैंसे की बलि देनी पड़ती है। किसकी बलि भैया? भैंसे की बलि, ठीक है। अगले जो लोक देवता है उनका नाम है खेतला जी। खेतला जी का जो मुख्य मंदिर है ये कहाँ पर है? तो सर ये बना हुआ है सोनाणा गांव पाली के अंदर, जहां पर हकलाने वाले बच्चों का क्या होता है? इलाज होता है। और चैत्र शुक्ल एकम को यानी कि नववर्ष के दिन इनका क्या लगता है? मेला लगता है। अगले लोक देवता बिग्गा जी। कौन है भैया? बिग्गा जी। बिग्गा जी का जो मुख्य मंदिर है वो बना हुआ है रीडी गांव बीकानेर के अंदर। जाटों के अंदर एक गोत्र होती है जाखड़, जाखड़ समाज के ये लोग क्या हैं? कुल देवता हैं। और इनका जो देहांत हुआ था, जो इनकी मृत्यु हुई थी या जो ये जिस युद्ध में शहीद हुए थे उस युद्ध का नाम क्या है? तो सर उस युद्ध का नाम है राठली जौहरी का युद्ध। अगले जो हमारे लोक देवता है उनका नाम है डूंग जी और जवार जी। डूंग जी और जवार जी जो थे वो बाठोट पाटोदा गांव के सामंत थे, है ना। और अंग्रेजों के आने के बाद जब राजाओं की सेनाओं में सामंतों की कोई भूमिका नहीं रही तो कालांतर में वो डाकू बन गए और इसी वजह से इन्होंने अंग्रेजों की जेल लूट ली, है ना। अंग्रेजों की कौन सी जेल लूटी? तो सर याद रखना अंग्रेजों की आगरा की जेल लूटी थी भैया। कौन सी जेल लूट ली थी? अंग्रेजों की आगरा की जेल लूट ली थी। और आप लोग ये भी याद रखना कि इन्होंने अंग्रेजों की नसीराबाद छावनी को भी लूट लिया था। कालांतर में जब इनका अंत समय आया था तो बीकानेर के राजा रतन सिंह ने जवाहर जी को तथा जोधपुर के राजा तखत सिंह ने डूंग जी को अपने पास में क्या दी थी? शरण दी थी। इनके चार बड़े सहयोगियों के भी नाम आपको याद रखने चाहिए। एक का नाम है लोठू जी निठारवाल, एक का नाम है करना जी मीणा, एक का नाम है सांखू जी लोहार और एक का नाम है बालू जी नाई। और जो हमारे अंतिम लोक देवता रहने वाले हैं जिनका नाम है इलोजी। और आप सभी को पता है इलोजी को क्या कहा जाता है? सर छेड़छाड़ के देवता के रूप में जाना जाता है। तो आज की क्लास में हमारे लिए लोक देवता जो थे हमने एक सांस में सबको फिनिश कर लिया है। उम्मीद करता हूँ ये आपको क्लास बहुत पसंद आई होगी। यदि आप जो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।